दत साल पहले असम समेट पूरे नौर्थ इस्ट में क्या स्थिती थी। पूरे नौर्थ इस्ट में रेल यात्रा और हवायात्रा बहुत ही सिमित थी। सडके संक्री भी थी और खराब भी थी। कि एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये। एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लग जाते थे। इन सारी परिस्थितियों को आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है। साथियों पिछले दस वरसों में हमारी सरकार ने हाँ विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है। 2014 के बाद रेलवेट ट्रेक की लंबाई उननी सो किलोमिटर से जादा बढ़ाई गई। 2014 से पहलने की तुलना में रेल बजेट करीब करीब 400 प्रतिशत बढ़ाया गया है। और तब तो प्रधान मंत्री आपके आस्वाम से चुचे जाते थे। उससे ज़्यादा काम यह आपका साथी कर रहा है। 2014 तक यहां सिर्प 10,000 किलोमेटर नेशनल हाईवे हुआ करते थे। पिछले 10 वर्सों में हमने 6000 किलोमेटर के नेशनल हाईवे बनाए है। आज दो और नई सड़क परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है। इससे अब इचान अगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी। आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी। साथियों, आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी। दत साल पहले असम समेट पूरे नौर्थ इस्ट में क्या स्तिती थी। पूरे नौर्थ इस्ट में रेल यात्रा और हवा यात्रा बहुत ही सिमित थी। सडके संक्री भी थी और खराब भी थी। एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये। एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लग जाते थे। इन सारी परिस्थितियों का आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है। साथियों पिछले दस वर्सों में हमारी सरकार ने हां विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है। 2014 के बाद रेलवेट ट्रेक की लंबाई उननी सो किलो मिटर से जादा बढ़ाई गई। 2014 से पहलने की तुलना में रेल बजेट करीब करीब चार सो प्रतिशत बढ़ाया गया है। और तब तो प्रधान मंत्री आपके आस्वाम से चुदे के जाते थे। उससे ज़्यादा काम यह आपका साथी कर रहा है। 2014 तक यहां सिर्प 10,000 किलोमेटर नेशनल हाइवे हुआ करते थे। पिछले 10 वर्सों में हमने 6000 किलोमेटर के नेशनल हाइवे बनाए है। आज दो और नई सड़क परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है। इससे अब इचान अगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी। आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी। साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी।